नमस्कार दोस्तों, NAMASTE KYP YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आप लोग को बताने जा रहे हैं कि आप एरा कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो में, चलते हैं वीडियो की अगली कड़ी में और पूरे डिटेल्स में आपको जानकारी देते हैं कि एरा कैसे डाउनलोड करेंगे और अपने सिस्टम में इंस्टॉल करेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम आ गए हैं एरा की ऑफिशियल वेबसाइट पे। इस वेबसाइट पे आने के लिए सबसे पहले आपको किसी भी ब्राउज़र में जाना होगा और वहाँ टाइप करना होगा B S D M era दो हज़ार अठारह dot M K C L dot O R G लिख करके जैसे सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। इसके अलावा मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया हूँ, उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ आने के बाद आपको सामने इस तरीके से इंटरफेस मिलेगा। अब आपको क्या करना होगा, इसको ड्रैग करके नीचे की तरफ जाना होगा या आप यहाँ देखेंगे डाउनलोड लिखा है, इस डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। जैसे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा एरा डाउनलोड्स इस तरीके से। अब इसको ड्रैग करके थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ मिलेगा आपको ईरा इंस्टॉलर। यहाँ आपको क्या करना होगा, यहाँ आपको देख लेना होगा कि आपका सिस्टम जो है कौन सा बीट का है। मतलब यहाँ दिखा रहा है जी डाउनलोड फॉर बत्तीस बीट और यहाँ दिखा रहा है डाउनलोड फॉर चौंसठ बीट। तो आपका अगर सिस्टम बत्तीस बीट का है और उसके अंदर आपके विंडोज जो है सेवन है, टेन है, एट है, देख लेना है कौन सा है। जो भी है तो बत्तीस बीट वाला इस पर क्लिक करेंगे और चौंसठ बीट वाला इस पर क्लिक करेंगे। अब आप कैसे चेक करेंगे कि आपका जो सिस्टम है वो चौंसठ बीट का है या बत्तीस बीट का है, इसके लिए हम आपको बता दें कि आपके सामने इस तरीके से दिस पीसी मिलेगा या दिस कंप्यूटर लिखा रहता है, इस पर आना होगा। नहीं आएंगे तो यहाँ सर्च करके आपको देख लेना है, दिस पीसी सर्च कर लेना है या माई कंप्यूटर सर्च कर लेना है। उसके बाद इस तरीके से आपको मिल जाएगा। इस पर क्या करना है, कर्सर को ले जाना है और राइट बटन क्लिक करना है। राइट बटन क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएगा प्रॉपर्टीज, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से इसका पूरा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको विंडोज़ टेन मिल रहा है, उसी तरीके से आपको विंडोज़ टेन, एट या सेवन मिल जाएगा। उसके अलावा आपको यहाँ सिस्टम टाइप में आपको यहाँ मिल जाएगा चौंसठ बीट ऑपरेटिंग सिस्टम। तो उस तरीके से आपको बत्तीस बीट या चौंसठ बीट देखने को मिल जाएगा। तो अपना सिस्टम चेक कर लेना है चौंसठ बीट है या बत्तीस बीट। उसके अलावा आपको यहाँ आना है और जो होगा बत्तीस बीट वाला इस पर और चौंसठ बीट वाला इस पर क्लिक कर लेना है। तो मेरा चौंसठ बीट का है तो इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से B S D M era installer ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यह चौवालीस एम बी का है, कुछ समय लगेगा आपको, डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद कैसे इंस्टॉल करेंगे इसके बारे में हम आपको बता देते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि यह डाउनलोड हो गया है। डाउनलोड हो जाने के बाद इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करके शो इन फोल्डर या ओपन कर लेंगे। तो शो इन फोल्डर कर लेते हैं, कहाँ गया है उसको देख लेते हैं। तो मेरा यहाँ पे आ गया है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना होगा, इस पर एक बार राइट बटन क्लिक कर लेना है। राइट बटन क्लिक करके आप यहाँ से रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा। अब इसको इंस्टॉल करना है तो यस पे क्लिक कर देंगे।
अब यस पे क्लिक करते हैं, इंस्टॉल जो आएगा इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे, इस तरीक़ा से होगा। जब तक इसको हम क्लोज कर देते हैं, एक्सट्रैक्ट फाइल में ये कन्वर्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे कंप्लीट हो गया, अब क्लोज करने को बोल रहा है यहाँ पे, तो हम क्लोज कर देंगे। क्लोज करते ही एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं तो आपके सामने यहाँ देखेंगे डेस्कटॉप पे आपका ईरा सर्वर आ गया है। इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि कैसे आप ईरा डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल कर सकते हैं और अपने डेस्कटॉप पे ला करके सेव कर सकते हैं। तो सो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप मेरे YouTube Channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे।